नमस्कार दोस्तों तो राजा भाई या ब्राजील वाले में एक बार फिर से आप सभी का हर्दिक स्वागत है तो दोस्तों मेरे को डिमांड आ रही थी काफी दिनों से एक हमारे जो व्यूर है सब्सक्राइबर है ठीक है एक इंडियन है वो आदित्य नाम है उनका और वो जर है वहां अपने इंडिया में क्या है ना क्या यहां नहीं है वहां क्या नहीं है तो यह सब यह सब डिसकेशन करना था यह सब इस बारे में बात करते हैं वीडियो बनाना था तो अभी आज मैं बना रहा हूं वो ओके ऑन पब्लिक डिमांड तो दोस्तों मैंने कुछ जनरल क और जन्रल इंफॉर्मेशन से उसमें कुछ वह बहुत नहीं है बेसिक चीज है वह उसमें से बहुत सारी आपको पता भी होगी ठीक है तो आज हम जन्रल कर रहे हैं फिर उसके बाद और स्पैसिफिक भी करेंगे इंडिया वसे प्राजी आज का पहला है यह सेशन का वीडियो है तो दोस्तों सबसे बड़ा डिफरेंस है मैंने मोबाइल में नोट कर लिया सब ताकि छूटे ना कोई पॉइंट है तो पहला जो डिफरेंस है वो है ट्रेंस ठीक है ट्रांस्पोर्टेशन तो इंडिया में अगर आपको मुंबई से आपको डैली जाना है जम्मू जाना है तो आपको बहुत सस्ते दामों में ट्रेंड मिल जाएगी अगर आप एसी से भी जाते हैं तो भी आपका दो तीन हजार रुपए ही खर्च होगा जाता ठीक है लेकिन तो यहां अगर आपको ट्रैवल करना तो यहां ट्रेंस नहीं है तो आपको या तो फ्लाइट से जान कीवा गया था ना यह समझ पर बारा घंटे की चल लिया उसमें मेरी बैंड बचते ठीक है तो आप आप सोचो कि अगर आप रियोडी जनेरो से साउं लुइस जाओगे नौर्थ में तो आपकी क्या हालत होगी और अगर आप उतनी दूर जाओगे ना नौर्थ ब्राजिल यहां रियोस है तो आपको कम से कम तीन दिन लगेंगे बस में और जो टिकेट होगी ना वो भी बहुत हाई होगी बहुत हाई मतलब यह समझ लो कि आपकी टिकेट ही और पांच-छे सो रियाली तो समझें तो 10-12,000 रुपए 10-12,000 रुपए आपको सिर्फ नौर्थ तो यहां तो मैं कहता हूं कि यहां उनी चाहिए । यह है इंडिया में फिर भी बुलेट प्रेन नहीं कोई बात नहीं है तो अगर आप ड़ी से गेरला भी जाना हो हूं तो भी आपको ट्रेन में तो उतनी सफर आप अगर आप देखो यार दो दिन या तीन दिन गुजारना है तो ट्रेन ज्यादा अगर आप लेकर नहीं तो बस में इतना सब फैसिलिटी नहीं देते पिर और फिर वही है रुकेगी उतरों गया वही सब चक्कर तो वह ट्रेन ज्यादा comfortable है अगर वो है तो यहां पर नहीं है वो सबसे अच्छा हमें जो इंडियन्स को फायदा है वो यही है कि आपको long journey करनी हो तो train available है और सस्ता है transportation आप पर अब ट्रेंस से जाओगे सस्ता पड़ेगा अभी हम आते हैं दूसरी बात है कि यहां पर बाजील में free lawyer से आपको कोई भी case करना हो civil case करना हो criminal case कोई भी हो सब के लिए free lawyer कि कई लोगों ने मुझे comment किया था free lawyer वाले वीडियो पर कि राजा भी है वो public prosecutor और वो क्या free lawyer वो यहां पर भी है मैंने उसके बारे में सर्च किया था वो सारे cases के लिए नहीं है वहां का थोड़ा अलग है वहां कोई criminal case है या उसका है तो शार उसी के लिए था लेकिन अगर आपको जैसे defamation का case करना हो कोई civil suit तो उसके लिए नहीं है ठीक है यह बात है तो यहां पर यहां पे ऐसा नहीं यहां पर आपको defamation करना हो चाहे criminal करना हो civil करना हो moral damages का case करना हो कुछ भी हो work से related case करना हो consumer court का कोई case करना हो consumer affairs वाला कोई case करना हो सब आप free का lawyer पकड़के कर सकते अगर आपकी salary कम है सबसे best बात मुझे यहां लगी तो यहां पर क्या लोग अराम से case करतें की बात करतें डारेक्ट को ठीक है यह मुझे सबसे अच्छी बात लगी यह जो इतना easily accessible है अगर आपको justice जो है आपको कौन अपने हां ऐसा attitude है कि कोट का cherry के चक्कर में पॉन पड़े किते हजानों लाखोन उपे भी खर्चोंगे उसके बाद फिर आपको कई सालों तक वेट भी करना पड़ेगा तो यहां ऐसा नहीं यहां पर कैसा motivation रहते कि चलो पैसे तो नहीं लगा दो और जितने जल्दी ह अगर इंडिया में कभी दस साल लगता होगा तो यहां तीन-चार साल में पड़ जाता होगा यह समझ लोगे कम है कम है ठीक है तो जो अभी जो पैंशन है वह कहां मिलती अगर आप गवर्मेंट जो आप कर रहे हो रेलवेज में हो बही कोई आप उसमें हो आप जैसे आर्म को पैंशन में हो तो आपको मिलेगी ठीक है तो इस में अगर यहां पे ब्राजील में आपको गवर्मेंट जोब में जो प्राइवेट जोब के बाद भी पैंशन मिलती है वह कौन में में मार्केटिंग में हूं तो आप उसमें आगे बढ़ सकते हो और अपना भी सैलरी बढ़ सकती है। कि आपने साल काम कर लिए डायरोंट के बाद को पैंशन स्टर रहे हैं नहीं है आपको इंतिजाम करना पड़ेगा आपको बैनेफट जो हैं जैसे यहां पर यहां पर भी मिलते होंगे लेकिन आपको पैंशन नहीं मिलती है यहां पर कैसा हो था भई आपकी इतने साल सर्विस हो गई तो वह जो आपको मैंने काटे रहा बताया था ना वह बुक छोटी सी उसके वीडियो की लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूं तो वह यहां जो पूरा हिस्ट्री रहती है रिकोर्ट रहता है कि आपने कितने साल काम किया कहा पूजीशन पर काम किया क्या सेलरी थी तो जो बहुत जाओ्ड हैं आम आप ले जाके वहां पर दिखा सकते हो और उसके बेसिस पे आपको पैंशन वहां से श्टार हो जाएगी शोचल सिक्योर्टी से गवर्मेंट की पैंशन तो वह पैंशन का वह बहुत ज्यादा नहीं रहता हूँ ऐसे यह एक डेड़ हजार रियाल है तो वह भी कम नहीं है मतलब आपका जो एक्सपैंसेज हैं वह निकल जाएगा ओके तो अभी हम बात करते हैं खाना जो मसाला कुछ भी नहीं है ठीक है लेकिन फिर यहां पर अपने अलग बेनिफिट हैं कि आपको वह इशूज नहीं होते कभी गैस औरी कभी ऐसे डिटी औरी वह सब नहीं होते हैं तो टेस्ट का वह है ठीक है तो यह खाने का डिफरेंस है वह तो बहुत ईजी है पता ही है अभी तो कंट्रोल में है में लेंड इंडिया में जो टेरियरिजम है वो कंट्रोल में है लेकिन हां जम्मू वम्मू में हो रहा है कश्मीर में हो रहा है तो वैसा टेरियरिजम जो है वह यहां पर नहीं है सबसे अची बात और यहां पर कैसा अगर आप पब्लिक और इस प्रोहिविटेंग तो लिखा रहे तरहा हैं यहां पर ऐसा कुछ नहीं फ्री है मैं जाते ही रहता हूं इंडिया से बहुत वह हैं यहाँ कोई टैंशन नहीं है ठीक है तो दोस्तों अब हम बात करते हैं रिलिजस्ट प्रॉब्लम्स तो इंडिया में है कि वह दंगा ह लेकिन यहां वैसी रिलीजियस प्रॉब्लम्स नहीं है सबसे मुझे अच्छा लगा कि वो रिलीजियस इशूज नहीं है यहां पर एक ही कम्मुनिटी है वो पता है आपको वह क्रिशियन लोग है सब और दूसरे धर्म भी है कम हैं और वो लोग पढ़ते नहीं है इस अब ल अच्छी बात लगी वहां है यहां नहीं है अभी हम बात करते हैं कि जो नेबर्स हैं ब्राजील वो नेबर्स जो हैं ल्याटिन अमरीका ensure दुश्मन नहीं अपने एशियां में हम इंडिया के दो दुशिमन देश हैं पाकिस्तान्र और चायना पाकिस्तानी जो देख रहे हैं वो बुना ना माने हमारे जो दुश्मनी है जो आपस में वो लोगों के बीच नहीं है वो diplomatic relations की में बात कर रहा हूं जब paper पर जो होता है ना तो हम diplomatic relations की बात कर रहे थो इंडिया की दुष्मन ही है डिपलोमेटिक relations में पाकिस्तान और is दोन दुष्मन है हमारे वे से यहां पर नहीं है तो वो तो हमेशा से सबको पता है इशूज नहीं है वो ठीक है उसके बाद जो बीचेज यहां पर वह ज़्यादा अच्छी है अभी बहुत सारी बीचेज ब्यूटिफल है बहुत सारी बीचेज और कई बीचेज इतनी अच्छी है ना कि वाटर आपको बिल्कुल क्लिस्टल क्लियर है साथ क्रिस्टल आइन बीच बोलते हैं उसको कि अगर आप उसमें पैर रख दोगे ना बीच में अंदर चले जाओगे पानी में तो आपको आपको पैर एकदम क्लियर दिखेगा ठीक है तो वाटर एकदम क्लियर है ऐसा बहुत सारी बीचेज हैं पर यह मैं कभी लेकर हमें भी मैंने गंदी की देखिए लेकिन अभी जैसे महराष्ट में दिव्यागर करके हैं हमारे कई दोस्त तो वहां पर कुछ अच्छी बीचेज हैं लेकिन वह बहुत ऐसी अच्छी अगर चाहिए तो यह थोड़ा सा छोटा सा डिफरेंस है और अभी हम बात करने वाले ह या गर्फ्रेंड वाइफ्रेंड वो तो मैंने इंडियन गर्स ब्राजीलियन गर्स में बताई दिया था वह भी वीडियो की लिंक डालकूंगा तो वह ऐसा कुछ खराब नहीं अब जैसे इंडिया में है कि वह गलत है पढ़ाई पर द्यान दो नौकरी करो वैसा नहीं है और उसके अलावा लिबर्टी में यह भी आता है कि अगर जैसे अब कोई यह है या वो है तो फिर वहां अच्छा नहीं बानते हैं ना तो LGBT कम्निटी यहां पर टोटली ओपन है कोई इशूज नहीं यहां पर लौ भी है उनको प्रोटेक्ट करने के लिए तो कई बार क्या ह होता है बहुत सारे LGBT वाले लोग यहां पर आ जाते हैं रहने के लिए अभी एक और है कि जैसे भाई आप मुझे क्या पढ़ना है इंडिया में कई बार वह फैमिली डिसाइड करती है कि बच्चा वह इंजीनियर बन में इस लेरिंग कर सीए कर मिया कर तो कई बार वो लोग कि बन जाएगा तो किसी का कुछ नहीं जा रहा है कुछ भी कर ले कुछ रहे अपना बच्चे निकल के अपना अलग घर ले लेते हैं अपने पसंद का काम करते हैं यह है तो यह है लिबर्टी जादा है थोड़ी यहां पर मतलब फैमिली की तरफ से भी है सोसाइटी में भी है तो अभी यह तो हमने बहुत सारे कर लिये हैं अभी एक और जो डिफरेंस है वह लास्ट पॉइंट जो है वह बहुत फ्रेंड्ली लोग है इस कंपरेट टू इंडिया की बुराई नहीं कर रहा हूं मैं आपको इंग जनरल बता रहा हूं कि जैसे अगर आप इंडिया मै किसी बैंक में जाते हो या कोई गवर्मेंट और तो कई बार ऐसा रहता है कि वह बैंक वाला आपको भगा देता क्या और जाओ टाइम नहीं बहुत काम है अब अगले हफ्टे आओ पहले क्यों नहीं आए अभी काम है तो कई बार ऐसा कर देते हैं भगा देते हैं काम नहीं होता है कि मुझे experience रही है हो सकता है आपको बहुत अच्छा experience रहा हो government वालों से कमेंट करके बता हो bank में government वालों से अच्छे experience रहें कि आप लोगों के मेरे तो बहुत बार खराब रहे हैं और मैंने बजाई भी है लोगों के तो मुझे मालूम है तो इसलिए मैं अपने experience के वैसे आपका हो सकता है बहुत अच्छा experience रहा गॉवर्मेंट offices में बैंक में तो कई वार ऐसा हो जाता है तो जो मैंने experience के उसके पर बता रहा हूं लेकिन जो यहां है ब्राजील है यहां पर मोस्टली सब लोग बिलकुल जो है काल दिखें मुझे बैंक में गये तो भी अच्छे से को डाल दूँगा तो वह एक आपको काईशा बैंक का थोड़ा हुआ था जो experience तो ऐसा हर जगह नहीं होता वह एक जगह हुआ वह सकता है उनको कुछ जो हुआ है बातचीत हुई है और experience रहा है वह अच्छा फ्रेंडली रहा है कि कोई भी यहां पर आपके पहचान का होगा जो ब्राजील में रह रहा है इंडिया नहीं हो पाकिस्तानी हो बांगलादेश वह कोई भी हो आप उनसे पूछ लें कि लोग कैसे हैं पर वो भी तो दोस्तों यही था मैंने यह नहीं कहा इंडिया के लोग फ्रेंडली नहीं इंडिया के भी फ्रेंडली है लेकिन कई बार आप अगर कहीं जाते हो किसी जगड़ा हो गया बहस है ना कभी कुछ हो गया भई है ना बस में हो गया कभी कई बार अभी जैसे आप फिल्म तो मेरी कई जगे होई जाती थी मैं टेंशन निलेता मैं सीधे चड़ जाता है तो आप लोगों का हो सकता है बहुत अच्छा रहा हो experience मैंने जो आपको points बताए है differences के वो मैंने अपने experience के basis पर बताए हैं और वो सच है पूर है ठीक है हो सकता है आपका कुछ different experience रहा हो और जो ब्राजील के बारे में बाते मैंने बताई है जो वो तो बिल्कुल correct है genuine facts है आप मुझे comment करके बताए आपको video कैसा लगा और ये वाली series भी continue होगी जब मुझे जो होगा पता चलता जाए का कुछ difference ऐसा लगेगा तो मैं करके video बना दोगा आप मुझे comment करके बताए ये video कैसा लगा और video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाज जय हिंद भारत माता की जय वंदे मातरम सब्सक्राइब कीजिए राजा भीया ब्राजील वाले को और साथ में साइड में जो बैल आइकॉन दिया है उसे भी दबा दीजिए ताकि हमारे चैनल की सारी notifications आपको सबसे पहले पहुँचे